आर्टिकल 370 और 35A की एब्रुगेशन के एक साल बात हम ये देखते हैं के कश्मीर में टेररिजम के वाइरस का भी लॉकडाउन हुआ और कोविट 19 के वाइरस का भी लॉकडाउन हो रहा है कश्मीर की जनता बहुत पुरुवीद है कि आने वाले दिनों में कश्मीर उनके लिए वाके ही वादिये बेनजीर की मसाल होगा जब आर्टिकल 370 के हटने की बात हो रही थी तो तब भारत में भी और दुनिया के कुछ हिसों में भी ये चैमगूया थी कि शायद वहां पर बहुत ज्यादा बल्वे हों राइट्स हों मगर आज एक साल बात दुनिया ने देख लिया कि बल्वे कराने वाले जो सरहद के पार के ऐलिमेंट्स थे वो थे कश्मीर के अंदर के लोग पुरसकून पुर अमन जिन्दगी बसर करना चाहते हैं प्रॉक्सी टेरिजम का जो सिल्सला पाकिसान से अर्सादरास से चला आ रहा है वो कश्मीर को आज मी मतासर कर रहा है मगर उस तरह नहीं जिस तरह आर्टिकल थ्री सैमिटी थर्टी फाइफ ए की अबरुगेशन के पहले के जमानों में किया करता था आज दुनिया ने एक साल बाद देख लिया कि जमु कश्मीर और लगदाख में कोई ऐसी मूवमेंट एक्सिस्ट नहीं करती जो सेपरिटरिजम की बात करती हो या जो बारस से अलग थलग रहने की बात करते हो उससे पहले महौल ये रहा और ख्याल ये किया जाता था कि शायद कश्मीर के अंदर कोई ऐसा महौल है जो सेपरिटरिजम को परमोड करता है आर्टीकल 370 की अब्रोगेशन ने ये भी बात वाज़ कर दी कि कश्मीर के अंदर सेपरिटरिस्ट पॉलिटिक्स करने वाले या हता के ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज जो हर तरह के एंगल से पॉलिटिक्स करती थी वो भी अब उस तरह मैटर नहीं करती उनके कारोबारी इंटरस्ट भी एकस्पोज हो चुके हैं और आज जनता एक तरंगे के नीचे पुरसकून और पुर अमन जिन्दगी गुजारना चाहती है आज का हमने एक स्पेशल प्रोगाम आपके लिए तियार किया है आपके साथ कश्मीरियों की उमंगों से भरी हुई वो वीडियो शेयर करेंगे जिससे आपको पता चलेगा कि असल कश्मीरी कश्मीर में बसने वाले जो लोग हैं वो क्या चाहते हैं सबसे पहले टैग हम हिंदुस्तानी है हिंदुस्तान हमारा है यह हम सब कश्मीरियों की आवास है कश्मीर की डेवलोक्मेट के लिए सेंटर हर टाइम एक कदम आगे रहती है और कोविड-19 के लाई में सेंटर ने कोई कमी नहीं छोड़ी है आईए सुनते हैं इनकी जबानी मेरा नम आकिब ह है और मैं शरीनियगर में रहता हूँ यहां पर देखने को मिला कि जो कश्मीर एडिमिस्ट्रेशन है रोज हम देखते हैं नियूज में देखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है पहली बार कश्मीर में कुछ और की मतलब एक स्विकेंस में सब कुछ होता है यहां पर कॉर है यहां के सबसे पहले मैं सिलूट करता हूँ जो हमारे डॉक्टर्स है दिन रात वो मेहनत करते हैं लाउग डाउन जो अभी चर रहा है कश्मीर के लोगों ने भी बहुत इसमें सपोर्ट किया है जमुर कश्मीर पलीस हर एक नाका जहां पर होता है वहां पर जमुर कश्म कश्मीर अडिमिस्टेशन इसमें बहुत अच्छा काम किया इसमें और हमें उमीद है कि उस से भी अच्छा काम marriage करें मेरा ममझद है मैं रहता हूँ और आप देख पा रहे हैं किस तरह से अमारी अडिमनेस्टेशन जो बाहरो कर रही है कॉपी नाइटीन से लड़नने के ल सकते यहां कैम का सयवक्तित सबस्क्वारा इंट सबस्कानेटेहरा आछ वब सकते हो तो पने सारे सघ्नायश की सब्सक्राइब जो जरूर्ष की चीज़ें वह भुईया कराना यह सारा काम हमारी गवर्मेंट बहुत एफिशिंटी कर रही है तो डिस्टिक अइबिस्टेशन की बात करते हैं इस्पेशली स्रीनेगर के हम बात करेंगे चाहिए उसमें स्रीनेगर मुनसिबल कॉर्परेशन की बात करें जहा अब भी भी सिती बिलकुल वही होती जो इटाली में थी या जो स्पेयन में थी और यहां पर इतने सारे केसे अरे अगर इतने सारे रिकवरीज ओ रहे है वह केवल इन फ्रंट लाइन वर्यर्यर की तरफ इनकी बदौलत क्यूंकि डॉक्टर्चर्ज देव खे आप अपने पाचा 15 दिन 20 तीज दिन अपने फैमिली से दूर रहते हैं लोगों की खिदमत में जुमो कश्मीर के आफिसर्स एसपी डीएसपी इस चीज में लगे है कि वादे कश्मीर के आवाम को बचा कैसे पाए वादे कश्मीर को लोगों को इस वबाही बिमार से निकाले कैसे अब ज बात ये सुनी अमजद, आकिब, हलीम और पहुत सारे लोगों की इसी तरह की तमनाए हैं ये वो कश्मीरी स्टेक होर्डर्स हैं ये वो कश्मीरी हैं जिनकी आवास तमाम साउट एशिंस तक, साउट एशिंस दुनिया में कहीं भी रहते हों तक पहुंचनी चाहिए कि इन क कश्मीरी कह रहे हैं कि कोविड नाइंटीन के पैंडेमिक के जमाने में जब पूरी दुनिया परशानी का श्कार है और किस तरह कश्मीरी अपनी एड्मिस्टेशन, अपनी भारती सरकार की मदद से इस मौलक बेमारी का मुकाबला कर रही हैं और सपल हो रहे हैं ये जद औ जो कश्मीरी बचिया हैं वो भी शाना बशाना काम कर रही हैं कि किसी तरह हम कोविड नाइंटीन का मुकाबला करें और ये जो इस वक्त का महौल है चैलेंजिंग महौल कोविड नाइंटीन का इस में कश्मीरी जस तरह तुन्दही के साथ मुकाबला कर रहे हैं उससे ये म के वाइरस का मुकाबला भी है जिस तरह के अमन के महाल को कश्मीरियों ने काईम किया है इस एक साल में उस से दुनिया क्нов who elements जिनको ये possiamo कि कश्मीर में कुछ बलवे होंगे या फसदात होंगे उनको मालूम हो गया कि कश्मीरी इसके हक में नहीं आएए मैं एक वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ उन बच्चियों की मेहनत के हवाले से जो कोवड नाइंटीन का भी मकाबला कर रही है और कश्मीर को एक पुरामन खिता बनाने में काम्याब हो चुकी है और उसको कर दो कि कुप्या है जो बिन फिश्ट्रीज हमारे जो अपने बिन फिश्ट्रीज हैं यूथ हैं जो economically disadvantaged section से आते हैं और उनको skill होता है लेकिन उनको training की जरूरत है ताकि वो उसके बाद अपनी communities में livelihood अपना कमा सके हैं इस वज़से हम उनको यहां पर training देते हैं अब मैं आपको पताऊंगी हमारे यहां पर skilled जो trainers हैं वो इनको यहां पर जो मार्जदी बाकवर्ड सेक्शन को ब्लॉंग करते हैं इसमें हमारे population जो यहां पर आती है trainees की उनमें दोनों चीज़ है यह inclusive training यहां पर हम provide करते हैं इसमें persons with disabilities भी जो है वो उनको भी हम training देते हैं ताकि उन्हें भी equal हक है अपना livelihood खुद से कमाने के लिए अपना है मुझारा नहीं पहले से हम यहां पे टेल रिंग कर रहे हैं फिर हमें कॉल ऑई-अओ ओड़ॉगμέने कोल ऑई अफ ओड़ॉद्वाằy-अज़ों पे आपकों सारे कङम मास्क बनाने नेहां.. और हम और भोक्त पर फो भाल कर भाल कह भी भी। मासक जिन परन समये हुझे सूझरम में झा पर शाव किषन के नियुन तारी कुमाराइग है। शाहिस्ता जान हो उजमा हो कोई भी कश्मीरी बेटी हो वो बता रही है कि किस तरह की पुर्सकून इन्वाइरमेंट है जिसमें वो खास तौर पर अब्रोगेशन आर्टीकल 370 और 35A के बाद काम कर रही हैं और कोविड नाइनटीन के मोलक मर्स से अपनी जान बचा रही है एक ऐसे ही अगले वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कश्मीर की बेहने बेटियां किस तरह बड़े बड़े टार्गेट सामने रखी हुए है किस तरह वो सोचती है कि मिलियन्स औन मिलियन्स मास्क बनाएंगी कोवड नाइनटीन से मुकापले के लिए अभी जो हम कोवड से लड़ रहे हैं जूज रहे हैं हमारे इतने सारे प्राइम मिनिस्टर एंप्लॉइमेंट जेनरेशन प्रोग्राम आरी जी पी के तहत जो लड़के लड़कियों ने ट्रेलरिंग के यूनिट्स हासिल किये थे मैं आपको बताना चाहूँ आपके मादियम से कि अभी तक हमने दस लाख मास्क जादा अभी तो ये मुझे लगता है दो हफ़ते पहली का अपडेट है मेरे पास के दस लाख मार्क हमने बनाए हैं और इस टाइम पे हमने उनही लोगों को काम दिया एड्मिन्स्ट्रेशन के थ्रू हमने एक फैसिलिटेशन का काम किया district administration ने उनको order दिया, डारेक्ट उनके अकाउंट्स में पैसे गए, उन्होंने मास्क बनाएं, तो ये काम चल रहा है, इस टाइम पे भी वो लो काम करें मास्क बनाने का, तो ये ही काम हो रहा है, यहां पे, मास्क प्रोवाइड कर रही हूं, उनको मैंने मास्क प्रोवाइड किये, डिस्टिक अडिमिस्ट्रेशन को, डिस्टिक पुलवामा को, डिस्टिक बढगाम को, डिस्टिक सिरी नगर, डिस्टिक आंदर बल को किये, मास्क सामने सप्लाइ किये, और हमने बहुत सारे मास्क डोनेट भी किये, जिसमें हमने और्फनेजिस को, हमने मास्क तो हिनाबाट तबस्म जान जैसी एंटेपरिनोर शक्सीतों की लीडर्शिप में मिलियन्स एंड मिलियन्स मास्क्स बनाने का टार्केट जमू कश्मीर में और खास्तर पर वादिय सिरी नगर में है जो इस बात की निशानदही करता है कि एक साल बात कश्मीर कहां से कहां पहुँच गया और कश्मीर इससे भी आगे जाएगा अभी तो ये एक साल टेस्स का साल है जिसमें भारती सरकार कश्मीरी एडमिनिस्टेटर्स सब इस काम पे लगे हुए हैं कि वो जो एंटिस्पेट किये जाने वाले इशूस थे कश्मी में वो ना सामने आए अभी ये साल तो उन एंटिस्पेट या जो परसीवड कियो हुए खचे थे उन से निपटने के लिए गुजरा कोवड नाइटीन भी बीच में आया और अभी भी चल रहा है इस पैंडेमिक के जमाने में उनों ने ये थाबत कर दिया चाहे एड्मिस्ट हमद्दिसे जो रिडिकल मीडिया है और जो सेंसिटाइज करने वाला मीडिया है वो महौल को खराब करने के लिए किसी ऐसी बात को पहलाएगा जिस से ।कानियों जो हम आपको दिखा रहे हैं ये नज़र नाए ये है नॉर्मल जिजिए जिनके वीडियो में आपको दिख कश्मीर में एक साल के बाद की नॉर्मल जिंदगी का हाल देखना है तो एक और विडियो क्रुप देखिए किस तरह कोविड-19 के जमाने में भी बजारों में इतियात के साथ एक हल जल भी है और इसके साथ साथ जजबा भी है कि आप देख रहे हैं जैसे आप देख रहे हैं वह सिर्फ जिसके गांदरबद जो है अभी दुकाने फिली हैं यह इसी की वज़या से हैं कि हमने फॉर्विड-19 को अच्छी तेरी किसे जाना उसको समझा इसमें क्या हमें करना है कि हमें एक ही चीज़ करने हैं हमें सोशल डिस्टाइस रखने हैं कि अच्छी तेरी को बीचाहिए कि वह अपने कस्टमर से तहें कि आप बिल्कुल डिस्टंस का पारन करें और सैनिटाइजर का इस्तमाल करें मास्ट का इस्तमाल करें ताकि इस बिमारी से हम बच जाएं हैं यह नहीं सोचना है कि यह पुल गया हम किसी चीज़ का पालों नहीं करेंगे मौस का फालों नहीं करेंगे सानिटाइजर वगेरा जो भी हमें एक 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 पर रखने हैं उनका हम ध्यान नहीं रखें इसलिए कि हमें ध्यान रखना है और ताकि हम इस वज़े से बिल्कुल इस बीमारी से दूर रहें आम कश्मीरी चाहे वो शबीर आहमद हों चाहे वो मनजूर आहमद हों वो कोविड नाइनटीन की से भी अगाह हैं उस पर काबू पाने की बात भी करते हैं और ये वो वीडियो जो आम जिन्दगी के वीडियो हैं आज एक साल बात टेरिजम के लॉक डाउन और फिर कोविड नाइनटीन के लॉक डाउन से गुजरते हुए कश्मीर में किस तरह की अवेर्डनेस है और किस तरह की पुर अमन और पुर सुकून जिन्दगी है लेकिन इस जिन्दगी को हमारा सेंसेशनलाइस्ट मीडिया नहीं दिखा रहा दुनिया को नहीं पता चल रहा वेस्टन और वो जो टेर्रिजम की आग बढ़काने वाले बॉर्डर पार्स से जो लोग आते हैं अब वो बहुत कम हो गए हैं लेकिन अभी भी आते हैं और शायद कुछ अर्सा और आते रहें वोही दुनिया दिखाती है दुनिया को ये नहीं पता कि असल जिन्दगी कैसे रवाद आप देख रहे हैं कि लोग कश्मीर के एक साल बाद किस तरह की जिन्दगी गुजारना चाहते हैं वो जजबे आप देख रहे हैं सरकार उनको क्या सहूलतें दे रही हैं उसकी भी एक जलक इस वीडियो में देखिया पांच अगस्त को 12.370 और 35 ए जब भारत के समयदान से हटाया गया तो कश्मीर घाटी में कश्मीरी अवाम को कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ा चाहे वो मुबाइल सोहलियातों का हो या फिर कारूबार के मामले में लेकिन अब कश्मीर को वो पहचान मिली जिसकी कश्मीर को जरूरत थी कश्मीर की तरकी और खुशाली के लिए भारत सरकार ने बहुत सारी सिकी में आईद की है जिनके उपर आज हम गोर फरमाएंगे भारत सरकार ने ये भी ऐलान किया है कि 366 करोर रुपे 4,000 ग्राम पंचायद को दिया जाएगा जिससे कश्मीर में तरकी हो और सरपंच को पंची सो रुपे और पंच को एक हजार रुपे हर महीने इंसेंट्यू दिया जाएगा ग्राम पंचायद ने कश्मीर घाटी में दो हजार और कलर की भरती का इनिकाद किया अब सरकार 634 ग्राम पंचायद को इंटरनेट सहुलियात महसर करेगी और हर जिले में दो डिजिटल गाउं बनेगे अब हर किसी को फलाहु बहबूत की स्कीम अधार कार्ड के जरिये मिलेगी ताके हर एक को यह मैसर हो अब कश्मीर में आईटी पार्के बनेगे यहां की सड़के बहतर होगी और यहां की बढ़ाई के लिए एमबीबियस और इंजिनरिक कॉलेजिस खुलेंगे और कैंसर जैसी खतरनाग बिमारी से बचने के लिए सिरीनगर के अंतर कैंसर इनिस्टिटूट खोला जाएगा और कश्मीर घाटी में मेट्रो ट्रेन की सहुलियाद भी मैसर होगी जिससे कश्मीर पूरी दुनिया में बहतरीन, खुशाली और अमन में शुमार किया जाएगा कश्मीर प्रॉग्रेस इन वन इयर आपके सामने है अब वो अन्रेस्ट, वो पत्थर बाजी और वो दैशत करती नहीं चलेगी और उस तरह चल भी नहीं पा रही जिस तरह चला करती थी और जो थोड़े बहुत एकादू का वाकियात होते हैं और जो इन फिल्ट्रेशन होती है सरहत के उस पार से उस पर भी कश्मीरी अवाम भी और भारत की सरकार भी काबू पा रही है और कश्मीर की एड्मिनिस्ट्रेटिव बाडिज भी काबू पा रही है बहुत ही खुशाइन सूर्टेखाल है अभी तो इस एक साल में एक बहुत बड़ा चैलेंज कोवर नाइटीन का आ गया और अगर ये चैलेंज ना आता तो ये जो प्रोग्रेस हो रही है तमाम तर एतियात के बावजूद पहले टेररिजम का जो जिन था उस से निपटने की एतियात और फिर कोवर नाइटीन के जिन से निपटने की एतियात इन दो बड़ी इत्यातों के बावजूद सिर्फ एक साल के अर्सा में फैक्टरियां किस तरह बन नहीं हैं, हॉस्पिटल किस तरह बन नहीं हैं, उनकी जल्कियां सामने आ चुकी हैं आप देखिएगा के आने वाले सालों में ये जो बन्यादें रखी जा रही हैं, ये किस तरह बड़े बड़े पॉर्जेक्ट्स के तौर पर आपके मेरे और दुनिया के सामने आएंगे मन्रेगा के ताथ काम दे रहा है और इसके साथ साथ 14FC भी काम दे रहा है इसे यहां के लड़कों को रोजगार मिला है जो इसी काम में बिजी रहते हैं, हम गौवर्णमेंट के शुकर गुझार हैं उन्होंने यहां ऐसा काम दिया है नाली नादिया है सब कुछ आजकल साफ है जिस ताइम से इतना भी काम नहीं दिया हमारे लिए बहुत अच्छा किया हैं हम गौर्णमेंट के लिए इस बात के लिए शुक्र गुजार है आजसे आगे भी काम होने चाहिए यहां फोटी नेफसी के जिस टाइम से सरपाइश साफ बगेरा बने बहुत ज़्यादा काम हमें मिला है हम इस काम के लिए गौर्णमेंट के बहुत बहुत शुक्र गुजार है और आजसे भी आगे काम आते रहेंगे लड़के भी इसमें बिजी रहेंगे रोजगार भी मिल रहा है वो भी सब गर में बेटे हैं यहां पर काम करने के लिए जो हमें यहां पर मेहनत करनी पड़ती है तो हम इसके लिए हम आफ को गुजारश करते हैं कि जितने भी काम हैं वो शबर आंकल इन सब को सौंपा जाए क्यूंकि हमें भी मदद मिलती हैं और हम गरूं को बीचला सकते ह तो development के काम हैं सडकें बन रही हैं लोग खुश हैं और infrastructure का जो जाल बिछ रहा है उससे पता चलता है कि एक साल की जो progress है मैं बार बार जोड दे रहा हूं कि ये मुश्किल साल था terrorism के virus के lockdown का साल था और Corona virus के lockdown का साल था और ये दोनों virus हभी भी मजूद हैं मगर इन पर बहुत हद तक काबू पाया जा चुका है इन पर मकमल काबू पाना है तो जब ये काबू पाया जा चुकेगा तब आप कश्मीर की शान और आन देखिएगा COVID-19 के इस मुश्कल जमाने में कश्मीर में जो सहूलियात हैं तिब्बी सहूलियात खास दोर पर मेडिकल की जो फिसिलिटीज हैं वो भी बे खौफ औ खतर शेहरियों की मदद कर रही हैं और यू लगता है के जम्मु कश्मीर लदाख में COVID-19 से निपटने के लिए पूरी की पूरी तैयारियां हैं अवाम अमन और स्कून के साथ उन तैयारियों को बुरुए कार ला रही है और यहां पर यह बात बहुत जरूरी है कि अगर यह आर्टिकल 370 और 35 एकी अब्रुगेशन ना होई होती तो वो जो एक अन्सीन किसम का अन्रेस्ट था जिसके ताने बाने पाकिस्तान की प्रॉक्सी टर्रिजम के साथ जुड़े होगे थे वो चलते रहने थे वो पत्थर बाजी साथ साथ होती रहनी थी COVID-19 के साथ साथ मगर COVID-19 से निपटने के लिए अब शेहरी पुर सुकून पुर अमन महाल में अपना काम कर रहे हैं सरकार भी फिसिलिटीज दे रही है अब मेडिकल फिसिलिटीज की ये जलक जरूर देखिए जरूर इसका टों सेप्ट यह है कि सब्षिपटो हो जब भी कोई मीडिकल और सर्जिकल एमर जंसी होती है हमारे गडि़ों में यह बहुत अच्छी सिर्विस है यह कश्मीर में पहली बार यह हुई है इससे पहले यहां पे नहीं थी तो इन्होंने कंट्रोलों का नंबर भी दिया है तो जब भी इनको हम काल करते हैं जितना टाइम में बोलते हैं उतना टाइम में जहां पे भी हो उस टाइम के दोरानी प कश्मीरी शहरी शाहिद आमित कहते हैं कि पहली बार कश्मीर में इस तरह की एम्बूलन्स सर्विस आई है और उनका ये भी कहना है कि वो इतनी एकुरेट है और इतनी बरपूर अंदाज से सर्विस देती है कि जब जिस समय वो बोलते हैं कि एम्बूलेंस पहुंचेगी उस समय वो पहुंचाती है इस एक साल में लोगों को ना सिरफ ये के उमीद पैदा हुई बलके प्रैक्टिकली रिलीफ मिल रहा है नए नए हॉस्पिटल्स बन रहे हैं जब नए नए हॉस्पिटल्स बनने की बात हो तो फिर मैं जरूर एक नए बनने वाले हॉस्पिटल की जलका आपको दिखाऊंगा ये जहन में रखिए कि अभी सिर्फ एक साल हुआ है और इस से एक साल में दो बड़े चैलिंजिस थे जिसमें मैं बार बार जोड़ दे रहा हूँ एक टेररिजम का वाइरस और एक कोविड नाइनटीन का वाइरस मगर अब कश्मीरी ये जान चुके हैं कि ये दोनों वाइरस बाहर के हैं इनके अंदर मजूद नहीं थे दोनों वाइरस बाहर से आये थे इन दोनों को देश निकाला करना है और काफी हर तक कश्मीरी बारती सरकार और कश्मीरी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर इनका देश निकाला कर चुके हैं अब नए हॉस्पिटल की जरा ये जलक देखिए किस तरह बन्यादे रखी जा रही है और किस तरह काम आगे चल रहा है कर ला के बन्यादे रहा है कोविड नाइंटीन तो आपको पता है अभी इसकी कोई चल रहा है डे बे डे बढ़ी रहा है तो उस चीज़ को कंसिटिशन में रखके हमें बताया गया है कि इसको जितना वार फिटिंग पर जितना जल्द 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 खतम किया जाए जी एंसी को ताके यह उस जो भी हमा जाए तो यह इसा है जैसे देखे इस इस अस्पिटल में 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 एक शिफ्ट अरेंजमेंट किया हुआ था तो काफी से डेपार्टमेंट्स जो हैं हस्पिताल में ही बैठे हुए हैं तो उनको मैं कॉलेज में शिफ्ट कर आँँगा तो हास्पिटल अच्छा चलेगा और उधर से भी इस तो ठीक चलेगा तो यह सिरफ हास्पिटल ही नहीं एक मेडिकल कॉलेज है क्योंके मेडिकल कॉलेज हास्पिटल के बगैर बेमानी है और एक बड़ा हास्पिटल मेडिकल कॉलेज को अपने अंदर समोई हुए होता है तो यह प्रोग्रेस यानि एक लेवल की प्रोग्रेस नहीं कई लेवल की प्रोग्रेस है अब वादी में सिरफ एक हॉस्पिटल ही नहीं बन रहा बलके एक मेडिकल कॉलेज भी बन रहा है और मेडिकल कॉलेज एक बहुत बड़ी ड्वैलिमेंट होता है स्टूडेंट्स को अब वादी में कश्मीर में जम्मू के स्टूडेंट्स को लदा के स्टूडेंट्स को अब मेडिकल कॉलेज वहां पर मिलेगा तो कितना बड़ा गिफ्ट है और जैसा कि आप एंजीनियर की जुबानी सुना कि वो इसको जल्द तमीर करना चाहते हैं उनको हदायात है सरकार की कि इसको जल्द तमीर करें क्योंकि ये हमें पता है कि ये कोविट का जो वाइरस है ये रहेगा अब हमें इसके साथ रहना है अब दुनिया को जरूरत है ज्यादा से ज्यादा मेडिकल फिसलिटीज की फ्यूचर में मुस्तक्बिल में इस वाइरस का मुकाबला करने के लिए और ये काम कश्मीर में हो रहा है अब मैं आपको दूसरी तरफ की बॉर्डर के उस पार की पाकिस्तानी एड्मिनिस्टर्ड कश्मीर की कुछ पिक्चर रिखाता हूँ कि वहां क्या हो रहा है अब वही टेररिजम का वाइरस जो पैंडेमिक के वाइरस से बहुत दहाईयों पहले कश्मीर को अपनी लपेट में लिए हुआ है वो वाकियात अभी भी हो रहे हैं यहां के कुछ मासूम बच्चे किसी ना किसी तरह से पाकिस्तान पहुँचते हैं तो उनको किस तरह का सबक पढ़ाया जाता है एक ऐसा ही वीडियो क्लिप तीन कश्मीरी नौजवानों का वकील अमड़ दार मुहमद शफी भाठ और सजाद अमड़ खाचा वो कहानी बयान करते हैं कि किस तरह टेररिजम का वाइरस उनके अंदर मुन्तकिल करने की सरहद के उस पार यानि पाकिस्तान की तरफ कोशिश की गई जमीन पर चन्नत कहलाने वादी कश्मीर जहां दुनिया पर में अपटी कूबसूरती और दिलकिश नजारों के लिए मशूर है यहां के लोगों ने अमन मजब जहदी के रास्ते पर चलने की मिसाले काइन की है यहां के नौजवानों ने हर ख किसी शूबे में अपनâte नाम कमाया है वादी में नामसाइल हालाग ने जहां हर शूबे को मतास्र किया है वहीं समाज के मस्तइबल कहलाने वाले नौजवानों की जहनीद पर भी बहुत पुराशन पर गड़ा है स्कूल और कॉलेज जाने वाले नवजानों के हाथों में बंदूग रखके उनकी जिंदगी खराब करते रहते हैं बांडी पोरा बंकुट गांग के ती नवजानों की गानी ऐसी ही कुछ है अभरा बंक आख जानें उसके वो जाने बांग करते हैं हमारे वहां कारे उसंव चाहर आधे तीन साथ भी बात चोड़ा तो उसे ने अमको सब्सारा सब्सक्राइब करते हैं उन लोह ने काया है हम जह मना किया था आप मुझे नहीं बनेंगें हम गलेचर जानें यह नौजवान जब पाकिस्तान कोंचे तो वहां कहानी को जोर थी बस इन्हों ने वापस आनी की ठानी जो वहां के सरपरस्तों को परचूनिया था हुआ हुआ है पटके बादी उदर से गाड़ी में पिठाया तो अधिकार तो अधिकार गाश्तान है आपको कैसे पताता है यह मार्चष फैक्टरी जेल है और भाद में पता चेला है अगे उसके बाद रूम ने का क्या हमें काम आप मुझाई नहीं बनाना है टाचछाना है मतलब जो नूत मतलब सारे मजाहित रहते हैं सिर्फ मुझाइद रहते हैं यह अगाथ ऑईज dönू के सार्काह हो त़ सरकाब जेल ना यह भाइ से बालित टी में जेल बन लिए केश्वी ज्याधर ज्याधर जेविए उसमे जदा केश्व में भी जाड़ा है। कि इदर से जो गेरुआ लेदी है यह भेज़े खोग्रेट ऐसे जो ठीजव बने हैं? जरुज़े जाड़ हैं भोग्राइब जो जब दे रहा हैं ज़ो फेछ्वार्ड़ कोभी है? ने हमें बुहारा है से बढ़ा कूछा में बढ़ी आख बात का मुझेन दो भी आख निवा को रहे हैं जाख सब्सक्राइब को आख सकते हैं जाख सब्सक्राइब पर पहले से गाशब चोड़ी है अभी ताद्जिव को सब्खें से निती है करता। उसने अभी आउड़ करें लोग liby्हाज़ जिया, वस्तिम आउड़ को शेर". सब्खें लोग लेड़ी ह benefit मुझे धाना ँरल तो फ oynना लाटी तो निती है घुछी सत्सुर्य तो वे आप शरेके हैं अबाग से अंडार के तो क्यों ओफरतू? क्योंकि हम उदर ही टो इस्ते बाग रिया थी तो अपको कैसे लगा कि कश्मीरियों को इस्तेमाल कर राय करते है? वग्रें से बता ही जनरे बता ही तक देना है आप यह रुपने कर रुपने जो आप पीजार चरेज़ lag उसको दूनाता है, जो कश्री रिसाच को होता है उसको जयल लगए जयल बेजते है छिभरे तॉंप अर लिए स्ट कमाप्रे, में विवने कोटिया बनाइए होगा तु पेसे काते है अगाईयी पर समय है से सारी शब्डी प्रिसों जες एक यज्या घे चाहई है हम दो हमारे Гर से कब्डे आई हैं मेरे गर से वो आप इसके कब्डेर है कब्डेज कैसे हैं कहां जहर एंधर से प्रीज भीधर इंदर से ले खिभाव कहांसे ये एक ऐसा वीडियो है जो पूरी दुनिया को देखना चाहिए जो कश्मीर में टेररिजम के वाइरस को समयना चाहते हैं इस वीडियो को देखें आपने भी देखा मैंने भी देखा तीन नौजवान जो वादी से भाग के जिहाद के शौक में ट्रेनिंग लेने के लिए पा दोस्ताना महाल में बात कर रहा है आप नौजवानों की बाडी लेंगिज देख लीजिए वो किसी खौफ के तले नहीं बात को बियान कर रहे हैं बलके रिकॉल कर रहे हैं वो कहानिया और उनको एक पश्तावा है कि वो क्यों गए थे और एक अब इतमनान भी है कि वो बच गए टेरोरिजम का इंडन बनने से ये है दूसी तरफ की कहानी और ये जो वाइरस वहां से इदर आ रहा है ये एक वीडियो ही काफी है वैसे तो इस तरह के दरजनों क्या सेंक्रो वीडियो मिल जाएंगे सेंक्रो एविडेंस मिल जाएंगे मगर ये वीडियो इसमें उन इन नौजवानों की बाडी लेंग्विज देखिए तो वो कितनी सोले से रिकॉल कर रहे हैं उनको चीजें तोड़ तोड़ के याद आ रही है ऐसा ही जिन्दगी में होता है जब आप बटकते हैं तो फिर आप रिकॉल करते हैं कि आपके साथ क्या-क्या इंसीडेंस होगे है ये कहानी अपनी जगा पर इस सारे वाके का मू बोलता सबूत है कि भारत में जिस तरह की टर्रिजम सरहद के उस पार्ट से कई दहाईयों से आ रही है और किस तरह नौजवानों को टार्गट किया जा रहा है मैंने बहुत सारे वीडियो क्लेप्स आपको जमू कश्मीर लदाख में प्रोग्रेस के हवाले से दिखाए सिर्फ एक साल की प्रोग्रेस दूसरी तरफ पाकिस्तान में पॉर्टेस्ट ही पॉर्टेस्ट हैं चाहे वो गिल्गत बलतस्तान हो चाहे वो पाकिस्तान एड्मिनिस्टर्ट कश्मीर हो वहां पर क्या हाल है क्या प्रोग्र सड़की ठूटी हुई है, कोई प्रॉग्रस नहीं है, देखिए एक ऐसा ही वीडियो क्लिप जिसमें गिलकत बलतस्तान और पाकस्तान एडमिनिस्टर्ट कश्मीर के लोग क्या-क्या दुख की कहानियां बियान करते हैं प्रॉग्रस नहीं को चुदे की नोग पर रहका है, किया हो साइब को दो रहे हैं अधर का देखिए कर देखिए, आप पहले देखिए, आप पहले गाते हैं, वो अधर पर आप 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 शोटें, इस चानिस्टर्शनिक अगा रहा है हमारा ये मुदालबा है, यह जो ड्रामा हमारे सामने पहले प्रैपिक करने के लिए भापे खड़े थे, हमारा मुदान्मा है अपने प्रैंडिस्टर्स नहीं बताएं, एक हम के चिगा खड़े हैं हमारे साब कोई मुदा्इब ह उख हैं, हमारे कोई वाज़ीयत है कि इस पे हमारे साब चुट बोना जा रहा हαι, अधाद हक्तließमके जाथ इस वड़ता कोई वाइदा हमाईदा ही मैं दूसरी बात एक और करूग हाra, हमारे बास बोग ये कहते हैं कि हमें इसका कुई वाइदा नहीं है हमारा जो चार्टर रिमाइड है हम मन लोगान उसी क्यों कर काइम है और काइम रहेंगे पाकिस्तान एर्मिनिस्टर्ट कश्मीर में और गिलकत बलतस्तान में एक अन्रेस्ट है सीन भी और अन्सीन भी दिखाई देने वाला भी और ना दिखाई देने वाला भी लोग इस प्रोटेस्ट में कह रहे हैं कि हमें तो पता ही नहीं कि हमें पाकिस्तान क्यूं चाइना के हाथ बेच रहा है कह रहे हैं कि हम तो मौएदे में कहीं है ही नहीं, इस मौएदे में तो पाकास्तान और चाइना ही है, हम तो है ही नहीं कहीं पर, ये सूर्ट की बात आती है बस किस मजी के साथ एक साज़श के ताइब जीनियर्स को उनका हाक नहीं दिया जाता यह जो ठंडे कमरों में बैठे वे लोग फैसला करते हैं उनको याद रखना चाहिए यह जो बिल्डिंग है यह स्ट्रक्चर है यह जो रोड़ है यह जो बजली है पानी है सारा हमारी कारह नमाया है हमारे बजड़गों के जो हमारे सीनियर्स थे उनकी काौफ्ट्ण का लिजिज्या है कबील से तालक रखने वाले लोगों को अगर अपनी लाजिक से और डीसेंसी से अपने मतालबात उन्हें तस्लीम ना करें तो ये अफसोस का मकाव है वहां के लोग खुल के कह रहे हैं के अनकी मेनतों का जो सिला है वो उनको नहीं मिल रहा उनके जो वसाइल है वो उनके डिस्पोजल पर नहीं है और वो बार-बार पाकिस्तानी सरकार से भी बैन-लकवामी कम्युνεटी से भी मतालबा कर रहे हैं कि उनके खलाफ जुल्मों सित्म का जो सिल्सला है उसको बंद होना चाहिए जैसा कि मैंने का कि मैं चन्द वीडियोज आपको दिखाऊंगा एक और वीडियो में वहां की जो बुरी सूर्टेहाल है जो अबतर सूर्टेहाल है उसका जाइजा मजीर लेजिए इसके साथ साथ गंदम की जो पटूती हुई है जो गिलगित बलतिस्तान के अवाम से जो मुझा नवाला चूना गया है इसकी हम बरजोर मुझमत करते हैं गिलगित बलतिस्तान एक पस्मंदा लाकर है हमें आने वाले एलक्शनों से दूर रखके वफाग में जो सेलिक्टिट हुकूमत बेटी है मेरे गिलगत बल्दिस्तान के साथ वो खेल खेल रही है आज हम से दो लग बोरिया भी काटी जा रही है और अलाकों में जल्म वज्याती भी हो रही है पाकिस्तान एड्मिनिस्टर्ट कश्मीर और गिलगत बल्दिस्तान के लोग वहां पर ही पोर्टेस्ट नहीं करते हैं वो बेनलक्वामी कम्यूटी तक पहुंचते हैं वहां पहुंचकर अपना पेगाम देते हैं कि उनका हाल कितना बुरा है वो अपने हालते जार की कहानी दुनिया के हर फोर्म पर लेकर जा रहे हैं दुनिया का सबसे बड़ा फोर्म यूएनो है यूएनो के फोर्म में जनीवा में गिलकत बल्दिस्तान और पाकिस्तान एड्मिनिस्टर्ट कश्मीर के लोग पहुंचते हैं हर मौका पर पहुंचते हैं हरे जलास पर पहुंचते हैं और अपनी दास्तान सुनाते हैं एक ऐसी ही जलक इस दास्तान में यूएनों के अंदर पाकिस्तान एड्मिनिस्टर्ट कश्मीर और गिल्गत बलतस्तान के एक पुलिटिकल एक्टिविस्स किस तरह बयान करते हैं जरूर सुनी और देखिये करके डिल्गते रची हैं एक आई छ मैं के एक ट कर्हा होजिए थाओ इस्य नियूम्निस्टर्ट से स्क्राइब फयर गिल्गते हैं प्रथास्ट दीजिज्स प्रок इAl-पास इनके रिजिए स्टानूर करैंसर इप दिपनी तैस पितान इजी कर्श इस्तान ट्यूस्टर्ट मैडम स्पेचल रेपोडर, मैं जांच से अग्सिड़न रियाखिए अच्टाइट सब्सक्राइब। हाफिज बसीम नासर वासी बुति अस्तोर यह ईडि़न अच्टाइब। इस अच्टाइब। मैं रिक्वेस्ट काउंसल आध इस आप अच्टानी गावन। और गिलगत बलतस्तान के लोग अपनी आवाज बेनलक्वामी कम्यूनिटी तक और बड़े बड़े इंटरनेशनल फोरम्स तक लेकर ना जा रहे हों उन लेकर जा रहे हैं उनकी आवाज किसी नहीं सी हद तक पहुंच भी रही है और हमें उमीद है कि वो सुनी भी जाएगी क क्योंकि ये अलमिया सिर्फ पाकिस्तान के कश्मीरियों का या गिलगत बलतस्तानियों का ही नहीं बलके बलोच कम्यूनिटी का भी है पश्टूनों का भी है सिंडियों का भी है महाजरों का भी है और हता कि इंडिपेंडन्ट सोच रखने वाले मेरे जैसे पंजाबियों का भी है एक ऐसी बेचैनी है हाकुक ना मिलने की बुनियाद पर और इंसाफ ना मिलने की बुनियाद पर लेकिन हमने इस शो में वाज़ तोर पर देखा के भारत के तरफ कश्मीर लदाख जम्मू वादी हर जगा कितनी बड़ी तब्रीलियां आई हैं आर्टीकल 370 और 35 एक एब्रोगेशन के बाद वो जो डिस्क्रिमिनाटरी किसम के वो जो नसली इम्तियाजाद पर मबनी एक ड्विजन थी वो मकमल तोर पर खत्म हो चुकी है कानून में खत्म हो चुकी है लोगों को प्रैक्टिकली उसके समराथ किस तरह मिलेंगे और आने वाले सालों में ये बात खुलती चली जाएगी वाज़ उती चली जाएगी अब तक की एक साल की प्रोग्रेस की कुछ जल्कियां मैंने आ आने वाले सालों में ये सूर्टेहाल कश्मीरियों के लिए बेतर से बेतर होगी और मैं सिर्फ हर साल नहीं बलके हर हफ़ते हर महीने ये प्रोग्रेस आपके साथ शेयर करता रहूंगा आज आर्टिकल 370-35A की एप्रोगेशन के करीब एक साल गुज़र जाने के बाद मैं आप सब को मुबारक बात देता हूं खास तोर पर कश्मीरियों को मुबारक बात देता हूं के वो अब भारत के एक्वल सिटिजन्स हैं और ये बात किसी बड़ी काम्याबी से कम नहीं सब्सक्राइब तक्वी यूट्यूब चैनल और प्रेस्ट अनोटिकाशन पूटन